नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel EVD पाठशाला पे। दोस्तों C B T one N T P C का एग्जाम का आपका आंसर की आने वाला है 16 अगस्त को। तो हम लोग इस वीडियो में देखेंगे कि आंसर की 16 अगस्त को आ जाएगी तो सी बी टी वन का फाइनल रिजल्ट कब तक आएगा और साथ ही साथ सी बी टी टू का एग्जाम डेट कब तक आएगा। तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा और यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर जरूर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं हम लोग और एनालिसिस करते हैं कि पिछला बार एन टी पी सी का एग्जाम हुआ था या फिर ministry of railway and isolated category का भी एग्जाम हुआ है, तो उसका आंसर कि कब आया, फाइनल रिजल्ट कब आया और सी बी टी टू का जो है एग्जाम कब कंडक्ट कराया गया। उसी के आधार पर हम लोग एक प्रिडिक्शन करेंगे कि किस दिन आपका जो है फाइनल रिजल्ट आएगा और सी बी टी टू का एग्जाम डेट आएगा। तो सर चलिए दोस्तों, सबसे पहले ministry of railway and isolated category का हम लोग देख लेते हैं। तो इसका एग्जाम कंडक्ट एन टी पी सी से पहले कराया गया था और इसका जो है आंसर की फरवरी में रिलीज कर दिया गया था, लेकिन अभी तक दोस्तों इसका जो है फाइनल रिजल्ट जारी नहीं किया गया है और इसका रीज़न बताया गया है कि कोविड नाइन्टीन के कारण अभी ministry of railway and isolated category का जो है फाइनल रिजल्ट जारी नहीं किया गया है। दोस्तों नेक्स्ट एग्जाम आप देख लेते सकते हैं आरआरबी जेई का। तो आरआरबी जेई 2019 में जो नोटिफिकेशन जारी किया गया था तो उसका एक ऑनलाइन एप्लीकेशन लगभग 2 जनवरी से हुआ था और स्टेज वन का एग्ज़ाम जो हो गया था 22 मई से 2 जून तक कंडक्ट कराया गया था और आंसर की 11 जुलाई को दे दिया गया था। तो ये बहुत ही फास्ट प्रोसेस हुआ था और इसके एक महीने बाद ही स्टेज वन का रिजल्ट आ गया था और स्टेज टू को जो है 28 अगस्त को करा लिया गया था, 28 अगस्त से 1 सितंबर तक, यानी बहुत ही फास्ट करा लिया गया था। लेकिन इसमें दोस्तों मात्र 30 लाख स्टूडेंट ही फॉर्म भरे थे, इस बात को आप ध्यान रखिएगा, मात्र 30 लाख स्टूडेंट फॉर्म भरे थे। अब जो है एनटीपीसी की ओर चलते हैं तो एनटीपीसी में 2016 वाला में देखा जाए तो तिरानवे लाख स्टूडेंट फॉर्म भरे थे और अठारह हज़ार वैकेंसी थी। तो अगस्त में इसका जो है दे दिया गया था, अगस्त में दे दिया गया था आंसर की, याद रखिएगा कब दे दिया गया था, अगस्त में। और उसके बाद सी बी टी वन का रिजल्ट जो है दिया गया था वो दिसंबर में दिया गया था, यानी चार महीने बाद। देखिए तिरानवे लाख जैसे ही आप देख रहे हैं कि टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट आ गए तो इनको चार महीना लग गया आंसर की देने में, क्योंकि आंसर की जब आता है उसके बाद रिजल्ट आने के लिए बीच में क्वेरी का प्रोसेस होता है, फिर क्वेरी सबमिट होता है, सबको चेक होता है, तब फिर आंसर की करेक्शन होता है, तब फिर आपको जो है फिर से आंसर की लोड होता है और फाइनल मार्क्स अपडेट किया जाता है। तो इतना प्रोसेस होने के बाद होता है, तो जितना ज़्यादा कैंडिडेट रहेगा इतना प्रोसेस करने में उतना ज़्यादा समय लगता है दोस्तों, इसलिए चार महीने लग जाते हैं। तो इस बार भी आप सोच सकते हैं कि इस बार भी चार महीने के आसपास लगने की संभावना है, क्योंकि सोलह अगस्त को आएगा तो लगभग दिसंबर दिसंबर में एक्सपेक्टेड रखे कि सी बी टी वन का जो है फाइनल रिजल्ट आपको दे दिया जाएगा। उसके बाद एक से डेढ़ महीने के अंदर ही आपका इसमें इस बार भी कंडक्ट करा लिया गया था आपका सी बी टी टू, तो इसी तरीके से एक से डेढ़ महीने बाद इसका भी सी बी टी टू कंडक्ट करा लिया जाएगा। तो इस बात को आपको ध्यान रखना है। तो आपको तैयारी करने के लिए यदि आपको लगता है कि आप C B T one clear कर जाएंगे तो अभी से आप सी बी टी टू की तैयारी में लग जाइए, नहीं तो आपके पास फिर बाद में बहुत ही कम समय बचेगा। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि एक्सपेक्टेड आप जो है दिसंबर तक फाइनल रिजल्ट देख सकते हैं इसका एनटीपीसी का, और साथ ही साथ जनवरी में आप सी बी टी टू का जो है सी बी टी टू का N T P C C B T two exam होने की संभावना लगभग एकदम बन रही है दोस्तों। तो इस तरीके से आपको तैयारी में लग जाना है। और देखा आपने कि किस तरीके से मैंने पिछला एनालिसिस किया स्टेज वन जे रेलवे जेई का, साथ साथ एनटीपीसी प्रीवियस ईयर का और साथ साथ ministry of railway and isolated category का। और दोस्तों एक बार आप, आपको इस एनालिसिस को इसलिए एकदम हंड्रेड परसेंट प्रूफ मानिए क्योंकि पिछला बार भी टीसीएस ही सारा कार्यक्रम रेलवे का करा रहा है बहुत दिनों से। एनटीपीसी भी ये वाला टीसीएस ही कराया था और अभी वाला भी टीसीएस ही करा रहा है। तो इस तरीके से दिसंबर जनवरी में आप एक्सपेक्टेड रख सकते हैं कि आपका जो है सी बी टी टू होने वाला है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।